हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे येस बैंक के, IDFC first bank के और D link के क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के। आप लोगों में से बहुत से लोग जो मेरा वीडियो देख रहे हैं, आप लोगों ने येस बैंक के नंबर्स को देख लिए होंगे, लेकिन सिर्फ नंबर देख लेना ही काफ़ी नहीं होता है। नंबर तो कोई भी देख लेगा, कोई भी बच्चा देख लेगा, लेकिन जब आप येस बैंक के रिजल्ट्स देख रहे होते हैं तो आपको अपने माइंड में पहले से एक बात सेट कर लेनी होती है कि यहाँ पर वर्स्ट येस बैंक की बात करें तो ऑलमोस्ट बैंक डूब चुकी थी, लेकिन आरबीआई के सपोर्ट से बैंक अभी भी ज़िंदा खड़ा है और यहाँ पर लगातार इस कोशिश में लगा हुआ है कि वो अपने बिजनेस को बेहतर से बेहतर बना सके। जहाँ पर जो येस बैंक के जो करंट मैनेजमेंट हैं अपना पूरा सहयोग कर रहे हैं और काफ़ी हद तक यहाँ पर इसमें ये कामयाब भी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। दूसरी भाषा में अगर समझें तो एक टर्न अराउंड स्टोरी है येस बैंक के अंदर। तो अगर आप लोगों का व्यू लॉन्ग टर्म का ही है तभी आप लोगों को येस बैंक के अंदर कोई भी निवेश करना चाहिए। अगर आप लोग यहाँ ट्रेडिंग करने आ रहे हैं तो आप येस बैंक को यहाँ पर अवॉइड भी कर सकते हैं। किसी भी बैंक के जब हम क्वार्टरली रिजल्ट्स देख रहे होते हैं या हम फंडामेंटल एनालिसिस कर रहे होते हैं तो बैंक का जो कोर बिजनेस होता है वो होता है इंटरेस्ट इनकम, यानी जो पैसा बैंक उधार दे रहा है उससे कितना इनकम बैंक जनरेट कर पा रहा है। तो अगर उस पॉइंट पर देखें तो यहाँ पर इन्होंने क्वार्टर ऑन क्वार्टर और ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर ज़बरदस्त ग्रोथ दिखाई है। जो इनकी टोटल इनकम, इंटरेस्ट इनकम निकल कर आई है इस क्वार्टर के लिए पाँच हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ रुपीस की, जो कि पिछले क्वार्टर में था पाँच हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ रुपीस का और एक साल पहले चार हज़ार छः सौ बावन करोड़ रुपीस का। यानी कि यहाँ पर कंपनी जो बैंक है इंटरेस्ट इनकम अच्छा खासा यहाँ पर कमा रहा है, जिसकी वजह से इनका टोटल अगर इनकम देखें तो छः हज़ार तीन सौ चौरानवे करोड़ की इस क्वार्टर में इन्होंने दिखाई है। यहाँ पर आप साल दर साल देखें या क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक अच्छी खासी ग्रोथ यहाँ पर बैंक ने दिखाई है। अब यहाँ पर कहानी आती है टोटल की इन्होंने प्रोविजनिंग क्या करी है। तो प्रोविजनिंग अगर आप यहाँ पर देखें तो ये सातवां नंबर पॉइंट है यहाँ पर इनका, देखें ऑपरेटिंग प्रॉफिट बिफोर प्रोविजनिंग। तो ये टोटल प्रॉफिट बता रहा हूँ टोटल सात सौ नब्बे करोड़ रुपीस का इस क्वार्टर के लिए, जो कि पिछले क्वार्टर में था पाँच सौ नब्बे करोड़ ऑलमोस्ट और एक साल पहले छः सौ अठहत्तर करोड़। यानी कि साल दर साल और क्वार्टर क्वार्टर यहाँ पर इन्होंने प्रॉफिट तो अच्छा खासा कमाया है बिफोर प्रोविजनिंग। अगर आप आफ्टर प्रोविजनिंग देखें तो प्रोविजंस यहाँ पर इन्होंने कितने किए हैं इस क्वार्टर के लिए, करीब पाँच सौ बयासी करोड़, जो कि पिछले क्वार्टर में था एक सौ चौहत्तर करोड़ रुपीस का और एक साल पहले तीन सौ सतहत्तर करोड़ रुपीस का। तो यहाँ पर प्रोविजनिंग काफ़ी ज़्यादा बैंक को करना पड़ा है। प्रोविजनिंग जिनको नहीं पता बता देना चाहता हूँ, प्रोविजनिंग वो पार्ट्स होता है जहाँ पर बैंक ये मानकर चलती है कि जो पैसा उन्होंने उधार दिया हुआ है वो शायद उनको आगे ना मिल सके, इसलिए बैंक यहाँ पर प्रोविजनिंग कर देती है अपने बिजनेस को आगे इम्प्रूव करने के लिए, क्योंकि जब तक प्रोविजनिंग नहीं करेगी तो आगे वो लोन कैसे दे पाएगी। तो यहाँ पर फिर बात आती है नेट प्रॉफिट की। तो यहाँ पर जिसकी वजह से इनका अगर आप नेट प्रॉफिट देखें तो हमें घटता हुआ दिखाई दे रहा है और नेट प्रॉफिट यहाँ पर एक सौ बावन करोड़ रुपये का हमको दिखाई दिया है, जो कि एक साल पहले 225 करोड़ रुपीस का था और एक पिछले क्वार्टर में 310 करोड़। तो यहाँ पर इनके प्रॉफिट में हमें गिरावट दिखाई दी है प्रोविजनिंग के कारण। तो यहाँ पर रिजल्ट्स का जो कंक्लूजन है वो ओके ओके रिजल्ट है, रिजल्ट मेरे हिसाब से बिल्कुल भी ख़राब यहाँ पर नहीं है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पॉइंट आता है कि ग्रॉस एनपीए क्या है। तो इनका जो भी ग्रॉस एनपीए निकल कर आ रहा है 12.89%, जहाँ पर भी उन्होंने शानदार गिरावट दिखाई है क्वार्टर ऑन क्वार्टर या ईयर ऑन ईयर, दोनों बेसिस पर यहाँ पर ज़बरदस्त यहाँ पर इन्होंने डिक्लाइन दिखाया है। तो अगर एनपीए कम होता है तो बैंक के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। एंड नेट एनपीए 3.60% का और पिछले क्वार्टर में 4.17 और एक साल पहले 5.5 से फाइव फाइव का था। तो यहाँ पर मैनेजमेंट पूरी कोशिश कर रही है कि येस बैंक को एक बेहतर स्थिति में यहाँ पर हम ला कर कर दिखाएं। तो overall result is okay, not bad. तो नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं D Link के रिजल्ट्स की। D Link के रिजल्ट की बहुत शॉर्ट में हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर टोटल इनकम निकल कर आई है 292 करोड़ रुपीस की, जो कि पिछले क्वार्टर में था 294 करोड़ रुपीस का और एक साल पहले 242 करोड़। यानी कि यहाँ पर साल दर साल इन्होंने अपने इनकम में ग्रोथ दिखाई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पर हमें रिजल्ट फ्लैट दिखाई दे रहा है। बट यहाँ पर एक ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट क्या है कि कंपनी ने अपने एक्सपेंस में बहुत ज़्यादा कटौती करी है, यानी खर्चे इन्होंने बहुत कम किए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इनका जो नेट प्रॉफिट है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछले क्वार्टर में इनका नेट जो एक्सपेंस था दो सौ तिहत्तर करोड़ रुपीज़ का था, जो कि इस क्वार्टर में दो सौ बासठ करोड़ रुपीज़ का है, और जिसकी वजह से यहाँ पर इनका नेट प्रॉफिट साढ़े सात करोड़ रुपीज़ का निकला है, जो कि पिछले क्वार्टर में था साढ़े पाँच करोड़ रुपीज़ के आसपास और एक साल पहले मात्र चार करोड़ रुपीज़ का। तो यहाँ पर प्रॉफिट अच्छे आए हैं, तो अगर आप D Link के शेयर को होल्ड कर रहे हैं तो आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। रिजल्ट्स में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आपने देखा होगा Dow jones में करीब हमको साढ़े सात सौ पॉइंट की तेज़ी दिखाई दी कल के ट्रेडिंग सेशन में। इसके पीछे का रीज़न अगर आप देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Dow Jones jump jump almost 750 points as stock end higher bond yield fall after report. देखिए यहाँ पर अगर आप बॉन्ड यील्ड की बात करें तो इसमें हमें गिरावट दिखाई दी है। किस लिए? आफ्टर रिपोर्ट्स फेड। एक रिपोर्ट आई जहाँ पर ये बताया गया है कि हो सकता है कि आने वाले जो भी मंथ्स हैं, यानी नवंबर मंथ्स के बाद जो भी इंटरेस्ट रेट हाइक चल रहा है, जो भी 75 बेसिस पॉइंट का चल रहा है, वो उसमें हो सकता है आपको गिरावट दिखाई दे, जिसको बाजार ने काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव लिया है, जिसकी वजह से हमको यहाँ पर Dow jones में कल के ट्रेडिंग सेशन में साढ़े सात सौ पॉइंट की तेज़ी दिखाई दी थी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं अगर IDFC First Bank की, तो IDFC First Bank ने भी यहाँ पर काफ़ी शानदार रिजल्ट्स दिखाए हैं और इनका जो भी नेट प्रॉफिट वो आया है वो 556 करोड़ का आया है, जिसमें अगर आप वाई वाई बेसिस की बात करें तो 260% की ग्रोथ दिखाई दी है।
वहीं अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो करीब 17% की ग्रोथ हमें यहाँ पर दिखाई दी है सीक्वेंसली फ्रॉम 474, जो कि पिछले क्वार्टर में था, यानी क्वार्टर वन में 475 4 करोड़ रुपीज़ का। तो यहाँ पर IDFC First Bank ने भी काफ़ी आउटस्टैंडिंग नंबर दिखाए हैं। तो अगर आप इसको भी स्टॉक, इस स्टॉक को भी होल्ड कर रहे हैं तो आप इस स्टॉक को भी होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर पिछले क्वार्टर में भी यहाँ पर इन्होंने काफ़ी शानदार रिजल्ट्स दिखाए थे और इस क्वार्टर में भी यहाँ पर कंपनी के रिजल्ट काफ़ी शानदार आए हैं। तो आप इस स्टॉक को होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। आज की एनालिसिस यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी के लिए एक ऑफर भी है, अगर आप लोग ट्रेडिंग करते हैं तो हम यहाँ पर सेवन डेज़ के लिए डेमो के तौर पर फ्री ऑफ कॉस्ट कॉल्स लेकर आए हैं, जो वहाँ पर आपको सेवन डेज़ के लिए कॉल्स दी जाएंगी बिल्कुल मुफ्त में। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। सर्विस अच्छी लगती है तो नॉमिनल से चार्जेस हैं जिनको पे कर कर आप सर्विस को कंटिन्यू भी यहाँ पर कर सकते हो। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।